Good morning everyone, welcome to study ek aatmkatha. आज है 16 फरवरी और आज की इस वीडियो में हम 1 फरवरी से लेकर 16 फरवरी तक Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट एंड सेलेक्टेड क्वेश्चंस होंगे वो सारे के सारे हम as a one liner discuss करने वाले हैं। सो ऑलरेडी आप अगर इन क्वेश्चंस को डिटेल में देखना चाहते हैं तो ऑलरेडी इस चैनल पे अवेलेबल है, आप जाकर देख सकते हो। सिर्फ आज की इस वीडियो में हम एज अ वन लाइनर देखने वाले हैं। सो 100 प्लस क्वेश्चन सेलेक्टेड हैं इसमें। सो आप वीडियो को पेशेंस के साथ एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग होने वाली है। सो आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक जरूर देखिएगा। आई होप कि आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। सो आइए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं और GIVEAWAY का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सो आप जाकर वहां चेकआउट कर सकते हो। सो पहला क्वेश्चन है, अ, एरो इंडिया शो का आयोजन 13 से 17 फरवरी को बेंगलोर में किया जा रहा है। मैंने बताया था आपको एरो इंडिया शो क्या है, जहां पे भारत अपना स्वदेशी ताकत दिखा रहा है। जैसे भारत के जो भी मिसाइल्स हैं, अ, फाइटर, अ, प्लेन हैं, जेट हैं, ड्रोन्स हैं, इन सब का, अ, प्रदर्शन किया जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है 2023 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा मुलायम सिंह यादव को मरणोपरांत, बालकृष्ण दोषी को मरणोपरांत, Zakir Hussain, S S, S M Radha, अ, कृष्णन और डॉक्टर दिलीप महालनोबिस को मरणोपरांत पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। भारत चीन के बाद ट्रेड प्लस वन निपटान चक्र शुरू करने वाला दुनिया का दूसरा देश बना। असम सरकार द्वारा नाबालिग लड़कियों से शादी करने वाले पुरुषों को कठोर कानून के तहत सजा देने की घोषणा की गई। नेक्स्ट है ISRO, Indian Space Research Organisation जल्द ही अपना सूर्य मिशन आदित्य एल वन वर्ष 2023 के जून जुलाई में लॉन्च करने जा रहा है। मध्य प्रदेश के भोपाल में 30 जनवरी से 11 फरवरी के बीच खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पांचवां संस्करण खेला जाएगा। अच्छा, तो, आ, मध्य प्रदेश की बात हो रही है तो इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। देखो, मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। स्थापना हुई थी 1 नवंबर 1956 को। यहाँ के जो करंट, अ, सीएम है अभी शिवराज सिंह चौहान है। और देखना, भोपाल फाइव जी टेस्टिंग शुरू करने वाला ये भारत का पहला स्मार्ट सिटी बन गया है। सौर ऊर्जा के उत्पादन में देखा जाए तो मध्य प्रदेश का भोपाल पहले स्थान पर है। कोविड नाइन्टीन महामारी के तहत माता-पिता को खो चुके बच्चों को मध्य प्रदेश सरकार पढ़ाई के लिए मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना के तहत सहायता प्रदान कर रही है। मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना, इसे ध्यान रखिएगा आप। नेक्स्ट है, देश की सबसे छोटी मस्जिद जो है ढाई सीढ़ी मस्जिद, यह मध्य प्रदेश के भोपाल में ही स्थित है। और मध्य प्रदेश के ग्वालियर में ही रानी लक्ष्मीबाई की समाधि स्थल भी है। मध्य प्रदेश के ग्वालियर के किले को भारत का जिब्राल्टर के, भारत का जिब्राल्टर कहते हैं, इसे ध्यान रखना आप। एशिया का जो सबसे बड़ा सोयाबीन कारखाना है मध्य प्रदेश के उज्जैन में ही स्थित है। मध्य प्रदेश के भोपाल में ऐशबाग स्टेडियम स्थित है और बांधवगढ़ का जो राष्ट्रीय उद्यान है मध्य प्रदेश में ही स्थित है। अगर आपसे पूछा जाए कि किस रेलवे स्टेशन को F S S A I, Food Safety Standard Authority of India द्वारा 5 स्टार ईट राइट स्टेशन घोषित किया गया है, तो ध्यान रखना आप भोपाल के रानी कमलावती स्टेशन को।
एफएसएसएआई द्वारा five star eat right station घोषित किया गया है। हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा लड़कियों की उच्च शिक्षा के लिए लाडली लक्ष्मी 2.0 योजना लॉन्च की गई है। योजना में यह बताया गया है कि माता पिता अपने बच्चों की शादी 18 वर्ष से पहले ना करें। अडानी ग्रुप द्वारा मध्य प्रदेश में 325 मेगावाट का पवन संयंत्र चालू किया गया है। दीपिका सलूजा, जो मध्य प्रदेश के इंदौर से बिलोंग करती हैं, मिस इंटरनेशनल वर्ल्ड सिंगापुर बन गई हैं। 8 से 10 जनवरी 2023 को इंदौर में सत्रहवें प्रवासी भारतीय दिवस की मेजबानी की गई थी। ठीक है, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा खेत की मिट्टी के परीक्षण के लिए एंबुलेंस प्रयोगशाला शुरू किया गया है। क्योंकि जितने भी आपको मैं बता रहा हूँ, यह हाल फिलहाल के ही कुछ इवेंट्स हैं जो मध्य प्रदेश में हुई हैं, सो आप इसे ध्यान रखिएगा। मध्य प्रदेश के इंदौर में भारत का पहला और विश्व का दूसरा इन्फेंट्री संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है अभी हाल ही में। और मध्य प्रदेश के ग्वालियर में जल्द ही अटल मेमोरियल पार्क बनने जा रहा है। मध्य प्रदेश सरकार ने हाल ही में दूसरी बेटी होने पर छः हजार रुपये देने की घोषणा की है। और 30 जनवरी से 11 फरवरी 2023 तक मध्य प्रदेश में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पांचवां संस्करण खेला गया। मध्य प्रदेश के इंदौर में 8 से 10 जनवरी 2023 तक सत्रहवां प्रवासी दिवस आयोजित किया गया था। क्यों किया जाता आपको मालूम होगा कि इसी दिन महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से स्वदेश वापस लौटे थे, जिसकी थीम 2023 की है प्रवासी अमृत काल में भारत की प्रगति के लिए विश्वसनीय भागीदार। और नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के भोपाल में स्थित स्मार्ट पार्क का नाम बदलकर हाल ही में वाटर पार्क कर दिया गया, वाटर विजन पार्क रखा गया। देखो वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, मैं आपको स्टार्टिंग में बता दूं, वीडियो भले ही थोड़ी लंबी हो जाए बट आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सो अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये चैनल को क्रिएट किया गया है। सो आप इस चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि हर दिन आपको इसी तरह के Current Affairs के वीडियोज़ आपको मिलती रहेंगी। नेक्स्ट है, जर्मनी ने फाइनल में बेल्जियम को हराकर पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब अपने नाम किया। उत्तर प्रदेश सरकार ने वंचित लड़कियों को आत्मनिर्भर व साक्षर बनाने के लिए समग्र शिक्षा अभियान की शुरुआत की है। समग्र शिक्षा अभियान की। दिल्ली सरकार द्वारा स्कूली शिक्षकों के लिए जीवन विद्या शिविर की शुरुआत की गई। जीवन विद्या शिविर। पेट्र पावेल चेक गणराज्य के नए राष्ट्रपति बने हैं। और मैंने बीच में कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी आपके लिए सेलेक्ट किए हैं जिसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह को यूके के लाइफ टाइम अवार्ड से सम्मानित किया गया। और ये क्वेश्चन दो हज़ार तेईस चौबीस के बजट में भारत के रक्षा क्षेत्र के लिए कितने लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं? अगर आपने बजट 2023 का फुल वीडियो देखा होगा मेरा तो आपको मालूम होगा, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे, ठीक है।
नेक्स्ट है, जम्मू कश्मीर के हर गांव हरियाली पहल के तहत 90 लाख पौधे लगाने का रिकॉर्ड बनाया गया। प्रधानमंत्री मोदी द्वारा एनसीसी नेशनल कैडेट कॉर्प्स के 75 वर्ष पूरे होने पर 75 रुपए का सिक्का जारी किया गया। हाल ही में यूके यूनाइटेड किंगडम को बायो एशिया 2023 के एक कंट्री पार्टनर के रूप में चुना गया है। किस कंट्री को? तो यूके को, इसे ध्यान रखना आप। हरमनप्रीत कौर महिला क्रिकेट टीम की कप्तान पूमा इंडिया की नई ब्रांड एम्बेसडर बनी है। हरमनप्रीत कौर कौन है? ये महिला क्रिकेट टीम की कैप्टन है, ठीक है। नेक्स्ट है उस्मान ख्वाजा, जो कि एक ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर है, इनको Shane Warne men's test player of the year से नवाजा गया। विशाखापट्टनम हाल ही में आंध्र प्रदेश की नई राजधानी बनी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, ये झारखंड के मुख्यमंत्री हैं। पूर्व माओवादियों का गढ़ बूढ़ा पहाड़ का दौरा करने वाले ये भारत के पहले मुख्यमंत्री बने, भारत के पहले। केंद्रीय बजट 2023 में उच्च शिक्षा के लिए चौवालीस हजार जीरो नौ चार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। नेक्स्ट है, रिलायंस रिटेल ने श्रीलंकाई कंपनी मलिबान बिस्किट कंपनी के साथ हाल ही में एक समझौते पर हस्ताक्षर किया। एयर मार्शल अमरप्रीत सिंह वायुसेना के नए उप प्रमुख बने हैं। एयर मार्शल अमर, अमरप्रीत सिंह। वित्तीय बजट 2023-24 के अनुसार कितने लाख आय वाले व्यक्ति को कोई टैक्स नहीं देना होगा? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दोगे। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश सरकार ने स्कूली छात्राओं को स्वतंत्र और आत्मविश्वास बनाने के लिए आरोहिणी पहल प्रशिक्षण कार्यक्रम की शुरुआत की है। आरोहिणी पहल प्रशिक्षण कार्यक्रम। मैनुएला रोकाबोटे इक्वेटोरियल गिनी देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री बनी है। इक्वेटोरियल गिनी, इस देश का नाम आप याद रखना। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक महाराष्ट्र सबसे अधिक जीएसटी प्रदान करने वाला पहला राज्य बना है। अगर आप वीडियो देखते देखते थोड़ा बोर हो जाओ तो आप पॉज करके, वीडियो पॉज करके फिर आप पढ़ सकते हो, ठीक है, बट वीडियो को पूरा जरूर देखना। ययात्सो झील को लद्दाख का पहला जैव विविधता स्थल घोषित किया गया है, ययात्सो झील, ठीक है। मॉर्गन स्टैनली ने अरुण कोहली को भारत का नया कंट्री हेड नियुक्त किया है, अरुण कोहली। 1 से 5 फरवरी 2023 तक मध्य प्रदेश के मंदसौर में एशिया का पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल का आयोजन किया गया था। एशिया का पहला था ये फ्लोटिंग फेस्टिवल। और बबीता फोगाट जो एक महिला पहलवान को हाल ही में कुश्ती महासंघ की निगरानी समिति में शामिल की गई है, महिला पहलवान को, बबीता फोगाट। नेक्स्ट है, फरवरी 2023 में महाराष्ट्र के राजगीत को बदला गया और महाराष्ट्र का राजगीत अब हो चुका है जय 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 महाराष्ट्र माझा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री के सचिव वी के पांडियन को एफआईएच प्रेसिडेंट अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया? इसका आंसर आप मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दोगे। कोलकाता, हैदराबाद, पुणे और विजयवाड़ा हवाई अड्डों पर मार्च 2023 से पेपरलेस एंट्री शुरू होने जा रही है। पेपरलेस एंट्री होगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है द पल्स कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन 16 से 18 फरवरी को मुंबई में किया जा रहा है। द पल्स कॉन्क्लेव 2023 4 से 14 फरवरी के बीच जम्मू कश्मीर ने अपनी पहली सरस मेले की मेजबानी की। जम्मू कश्मीर में आज सरस मेले का मेजबानी किया गया था, अभी आयोजन किया गया था। माधवेंद्र सिंह गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर के पहले सीईओ बने। माधवेंद्र सिंह। 6 से 8 फरवरी 2023 के बीच बेंगलोर में भारत ऊर्जा सप्ताह मनाया गया। झूलन गोस्वामी को मुंबई इंडियंस महिला टीम के टीम मेंटोर के रूप में नियुक्त किया गया है, झूलन गोस्वामी को। नेक्स्ट है, भारत सरकार द्वारा बागवानी फसलों के मूल्य में वृद्धि को, वृद्धि और उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए आत्मनिर्भर हॉर्टिकल्चर क्लीन प्लांट प्रोग्राम की शुरुआत की गई। आत्मनिर्भर हॉर्टिकल्चर क्लीन प्लांट प्रोग्राम, ठीक है। रिलायंस रिटेल स्टोर्स डिजिटल रुपया एक्सेप्ट करने वाला पहला रिटेलर बन गया है। संगीतकार रिकी केज ने ग्रैमी अवार्ड 2023 अपने नाम किया। सऊदी अरब 2027 में एशियन कप फुटबॉल टूर्नामेंट की मेजबानी करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांगो गणराज्य अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन से जुड़ा एक नया देश बना। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा स्क्वाड्रन लीडर तुलिका रानी को जी ट्वेंटी सम्मेलन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 78 परसेंट अप्रूवल रेटिंग के साथ दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बने। इंडियन रेलवे द्वारा यात्रियों के लिए व्हाट्सएप फूड डिलीवरी सुविधा शुरू की गई। किसके द्वारा? इंडियन रेलवे द्वारा, ध्यान रखना आप। ब्राजील अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का एक पूर्ण देश बना है, पूर्ण सदस्य देश बना है, मेंबर कंट्रीज ब्राजील, इसे ध्यान रखना आप। समिका रवि को प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया, समिका रवि। हाल ही में किस राज्य में एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला गया? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दोगे, क्योंकि ऑलरेडी इन सब क्वेश्चंस को, जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूँ, ऑलरेडी मैंने डिटेल में अपने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर रखा है। सो अगर आपने मेरी वीडियो को देखा होगा तो आपको मालूम होगा। नेक्स्ट है, यूनेस्को द्वारा विश्व भारती को दुनिया का पहला जीव, जीवित विरासत विश्वविद्यालय घोषित किया गया। विश्व भारती ये कहाँ पे है? तो ये वेस्ट बंगाल में है। के सत्यनारायण राजू केनरा बैंक के नए एमडी एंड सीईओ बने। हाल ही में भारतीय सेना द्वारा ऑपरेशन सद्भावना का आयोजन लद्दाख में किया गया। ऑपरेशन सद्भावना। पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स में महाराष्ट्र ने महाराष्ट्र पहले स्थान पर रहा, मध्य प्रदेश और हरियाणा दूसरे और तीसरे स्थान पर रहा। उत्तराखंड मुख्यमंत्री द्वारा 2025 तक राज्य को नशा मुक्त करने की घोषणा की गई। कब तक? 2025 तक। Apsara Iyer Harvard law review की पहली भारतीय अमेरिकी महिला अध्यक्ष बनी। प्रधानमंत्री कुसुम योजना को भारत सरकार द्वारा 2026 तक बढ़ा दिया गया। प्रधानमंत्री कुसुम योजना को। डब्ल्यूपीएल वीमेंस प्रीमियर लीग 2023 का आयोजन 4 से 26 मार्च 2023 के बीच मुंबई में किया जाएगा।
खाद्य और कृषि संगठन के अनुसार भारत दुग्ध उत्पादन के मामले में शीर्ष पर रहा। हाल ही में गिरिराज सिंह, ये इंडिया में पंचायती राज के मिनिस्टर हैं, इन्होंने मिशन अंत्योदय सर्वेक्षण 2023 का उद्घाटन किया है। गिरिराज सिंह। नताशा पेरियान यागम, तेरह वर्षीय अमेरिकी स्कूल छात्रा हैं ये, विश्व के सर्वोच्च प्रतिभाशाली छात्रों की सूची में सर्वोच्च स्कोर हासिल किया है। नताशा पेरियान यागम, इसे नाम, इनका नाम याद रखना आप। गुलमर्ग, जो जम्मू कश्मीर का एक हिल स्टेशन ने भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट खोला गया है, ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट। फोनपे विदेश में यूपीआई भुगतान की अनुमति देने वाला भारत का पहला फिनटेक बना है फोनपे। भारत जल्द ही दक्षिण कोरिया में 108 बौद्ध तीर्थ यात्रियों की मेजबानी करने जा रहा है, 108 बौद्ध तीर्थ यात्रियों की। नेक्स्ट है, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन द्वारा पुदुमई पेन छात्रवृत्ति योजना लॉन्च की गई है, पुदुमई पेन छात्रवृत्ति योजना। रोहित शर्मा इंटरनेशनल क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में शतक लगाने वाले पहले भारतीय कप्तान बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुर्की और सीरिया की मदद के लिए भारत ने ऑपरेशन दोस्त की शुरुआत की। लेखिका डॉक्टर पैगी मोहन को Mathrubhumi book of the year award 2023 से नवाजा गया। आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसरो द्वारा S S L V D two rocket का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। आरबीआई जल्द ही क्यूआर कोड आधारित क्वाइन वेडिंग मशीन लॉन्च करने जा रही है। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में पाँच नए जजों की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। चैट जीपीटी को टक्कर देने के लिए गूगल ने अपना चैटबॉट और एआई चैटबॉट बार्ड को लॉन्च कर दिया है। किस देश में भीषण ऊर्जा संकट के बीच राष्ट्रीय आपदा घोषित किया गया? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर में हाल ही में लिथियम के विशाल भंडार पाए गए हैं। भारतीय गोल्फर अदिति अशोक ने केन्या लेडीज ओपन खिताब 2023 अपने नाम किया। नेक्स्ट है, उत्तराखंड राज्य सरकार द्वारा नकल विरोधी कानून लागू किया गया है, क्योंकि अक्सर उत्तराखंड में आ, पेपर्स लीक हो जाया करती है, भर्ती में काफ़ी सारे घोटाले होते हैं, तो इन्हीं सबको देखते हुए उत्तराखंड के जो सीएम है पुष्कर सिंह धामी, इनके द्वारा नकल विरोधी कानून लागू किया गया है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 में मध्य प्रदेश की टीम ने कुल छियानवे मेडल अपने नाम किया, जिसमें से 39 गोल्ड है, 30 सिल्वर है और 27 ब्रॉन्ज है। 15 से 17 फरवरी के बीच बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन किस देश में आयोजित किया जा रहा है? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। हाल ही में एयर इंडिया ने 500 नई विमान खरीदने के लिए एयरबस और बोइंग के साथ डील फाइनल की। 13 से 15 फरवरी 2023 तक दुबई में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट का आयोजन किया गया। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा फैमिली आईडी पोर्टल लॉन्च की गई है। माल्डोवा माल्डोवा की प्रधानमंत्री नतालिया गब्रिलिता ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया है और अभी न्यू पीएम बने हैं डोरिन रिसियन। यहाँ की कैपिटल क्या है माल्डोवा की? तो चिसिनाउ। करंट प्रेसिडेंट कौन है अभी? मैया सैंडो, ये माल्डोवा के नए प्रेसिडेंट है। और करेंसी क्या है? माल्डोवियन ल्यू, ठीक है, इसे ध्यान रखना आप।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 फरवरी 2023 को प्रधानमंत्री Modi major Dhyanchand stadium, national stadium New Delhi में आदि महोत्सव का उद्घाटन करेंगे, यानी आज के दिन ही किया जाएगा आदि महोत्सव का उद्घाटन। प्रसिद्ध भारतीय चित्रकला ललिता लाजमी का 90 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। वो महान फिल्म निर्माता गुरुदत्त की बहन और निर्देशक कल्पना लाजमी की मां थी। ठीक है, किनका निधन हुआ है? तो ललिता लाजमी का। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार द्वारा चार हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई और वो चार आ, कुछ इस तरह के न्यायाधीश हैं। जज सोनिया जी कोकानी है, जज संदीप मेहता है, न्यायमूर्ति जसवंत सिंह और न्यायमूर्ति एन कोटेश्वर सिंह। देखो, न्यायमूर्ति संदीप मेहता जो है, यानी ये गुवाहाटी हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं। न्यायमूर्ति जसवंत सिंह जो है ये त्रिपुरा हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं। न्यायमूर्ति एन कोटेश्वर सिंह जो है ये जम्मू कश्मीर और लद्दाख के मुख्य न्यायाधीश बनाए गए हैं। और न्यायमूर्ति सोनिका गोकानी ये गुजरात हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बनी है। ठीक है, तो अभी हाल ही में चार हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में आई चक्रवात गैब्रियल के बाद राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर दी गई है? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दोगे। निकोस क्रिस्टोडोलाइट्स साइप्रस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं। निकोस क्रिस्टोडोलाइट्स, इसे ध्यान रखना आप। एचडीएफसी ने अपने ग्राहकों के लिए ऑफलाइन डिजिटल भुगतान के लिए ऑफलाइन पे, यानी अब मोबाइल नेटवर्क न होने पर भी ग्राहक जो है लेन देन करने में सक्षम हो सकेंगे। ऑफलाइन पे किस बैंक द्वारा लॉन्च किया गया है? तो एचडीएफसी बैंक द्वारा, इसे ध्यान रखना आप। यॉन मॉर्गन इंग्लैंड के क्रिकेटर हैं, इन्होंने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से हाल ही में संन्यास ले लिया। फिनलैंड वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 में टॉप पर रहा। 13 से 17 फरवरी के बीच आरबीआई अपना वित्तीय साक्षरता सप्ताह मना रहा है, जिसकी थीम 2023 की good financial behaviour your saviour. World Bank ने तुर्की के लिए कितने अरब डॉलर सहायता की घोषणा की है? तो 1.78 अरब डॉलर की। गीता मित्तल भारतीय टेबल टेनिस महासंघ की नई अध्यक्ष चुनी गई। गीता मित्तल भारतीय टेबल टेनिस महासंघ की स्थापना कब हुई थी? 1926 में। हेडक्वार्टर क्या है इसकी? तो न्यू दिल्ली है। अध्यक्ष कौन है? गीता मित्तल है। सचिव कौन है इसके? तो अरुण कुमार बैनर्जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, हाल ही में कौन से अभिनेता किसान नेटवर्क के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दोगे। सरकार द्वारा अवैध खनन रोकने के लिए का, आ, का, खनन प्रहरी ऐप लॉन्च किया गया, इसे ध्यान रखना आप, जिसका उद्देश्य अनाधिकृत कोयले खनन गतिविधियों की जानकारी देना है। मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू हाल ही में किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं, ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको दे रहा हूं, आप इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर देना।
अलीबाबा ने किस कंपनी में आ, अपनी पूरी हिस्सेदारी बेच दी है? तो हाल ही में पेटीएम में बेच दी है और इसके साथ ही अलीबाबा ने अब अपना पूरा कारोबार भारत से बंद कर लिया। Chief business officer Marne Levine ने तेरह साल बाद किस कंपनी से इस्तीफा दे दिया? तो मेटा, फेसबुक से इन्होंने अभी हाल ही में इस्तीफा दे दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आईआईटी के छात्रों ने दुबई में आयोजित वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है? तो आईआईटी इंदौर के जो छात्र हैं इन्होंने वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट जो अभी दुबई में चल रही है इसमें इन्होंने गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रह फरवरी से विश्व हिंदी सम्मेलन का बारहवां संस्करण किस देश में शुरू हुआ है? तो फिजी में हुआ है, जिसे एक थीम के साथ 2023 में सेलिब्रेट किया जा रहा है, हिंदी पारंपरिक ज्ञान से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तक। राजधानी क्या है फिजी की? सुवा। वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? विलियम काटिनोवड़े। और यहाँ की जो वर्तमान प्रधानमंत्री हैं वो सीतावेनी राबुका हैं। ठीक है, भारतीय क्रिकेटर यास्तिका भाटिया और रेणु सिंह ठाकुर को हुंडई मोटर्स इंडिया का नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। रयाना बारनावी सऊदी अरब 2023 में अंतरिक्ष मिशन पर जाने वाली पहली महिला बनी। रयाना बरनावी ये सऊदी अरब से बिलोंग करती हैं। चौदह फरवरी को अमित शाह द्वारा हरियाणा पुलिस को प्रेसिडेंट कलर अवार्ड से सम्मानित किया गया। सो, आज के ये क्वेश्चंस थे जिसमें 103 क्वेश्चन सेलेक्टेड थे, मैंने सेलेक्ट किया था। सो, आज की आ, ये वीडियो आपको कैसी लगी इसके बारे में आप अपना जो भी ओपिनियन होगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। सो, अगर आज की वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि आपको इसी तरह की वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। सो वीडियो काफ़ी लंबी हो गई, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा, बट कोई बात नहीं, आपके लिए ही ये हेल्पफुल हुई होगी। सो आज की इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं कल फिर से एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत। और गिव अवे का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सो आप जाकर वहाँ चेकआउट कर सकते हो।